पाँच हज़ार किलोमीटर motorcycle चलाने के बाद वक्त आ गया था russia को बाय बाय करने का। मगर उससे पहले हमें करनी थी border क्रॉसिंग। और अगर इंडियन पासपोर्ट पे कजाकिस्तान की motorcycle लेके russia से mongolia का border paar करना हो, और वो भी जब motorcycle किसी और के नाम की हो तो पूछताछ तो होगी ही। मगर तीन सफल border क्रॉसिंग्स के बाद मैं भी बजरंगी भाईजान से कम नहीं था। उनका एक सवाल, मेरे दो जवाब, उनका एक सवाल, मेरे दो जवाब, सवाल जवाब सवाल जवाब सवाल जवाब, फिर एक लंबी खामोशी। वो शायद तूफ़ान के आने से पहले वाली खामोशी थी। बाहर बादल गरज रहे थे, वर्षा बरस रही थी। कपकपाती ठंड में 26 किलोमीटर के नो मैंस लैंड में 260 रुपए का रेन कवर पहन के मैं फाइनली mongolia पहुँच गया। border ऑफ़िस पहुँच के मैंने पूछा कि भैया इतनी ठंड क्यों है? तो कहते मुस्कुराइए, आप mongolia में हैं। पासपोर्ट पे स्टैंप लगवा के मैं जैसे ही border से निकला दूर दूर तक कोई इंसान नहीं दिखा और नज़ारे ऐसे थे जैसे लद्दाख के मोरे प्लेन्स आ गए हो। motorcycle से mongolia घूमना हमेशा से एक सपना था और अब वो सपना सच होता हुआ दिख रहा था। life is enjoy.